अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए Pakoda Kadhi की recipe लेकर आई हूँ। बहुत ही tasty बनता है, बहुत मज़े का बनता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने एक प्याज, एक टमाटर और पाँच छः लहसुन की कलियाँ ले लिया है और इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर डाल देंगे। अब इसे हमें पीस लेना है। तो एक स्मूथ सा पेस्ट रेडी कर लेंगे। देखिए इस टाइप का एकदम अच्छे से पिस जाना चाहिए। अब एक कढ़ाई गरम कर लेंगे। हमने यहाँ सरसों तेल का इस्तेमाल किया है। सरसों तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें एक चम्मच ज़ीरा डाल देंगे। ज़ीरा जब चटक जाएगा तो हमने जो मसाला पीस के रखा था उसे डाल देंगे और इसमें नमक डाल देंगे। अब मसाला को भूनने देंगे। जब तक मसाला भून रहा है, चलिए हम बेसन और दही का घोल रेडी कर लेते हैं। तो हमने यहाँ बेसन एक कटोरी लिया है और इसमें डेढ़ कटोरी दही डाल देंगे। एक कटोरी में डेढ़ डेढ़ कटोरी दही और एक चम्मच इसमें डाल देंगे हल्दी। अब इसे हमें हल्का एक से दो बार ग्राइंडर चलाना है, ज़्यादा एकदम पीसना नहीं, उससे ये घोल रेडी हो जाएगा। अब इसमें मसाला हमारा भुन गया तो गैस फ्लेम कर दें ऑफ और डायरेक्ट इसमें डाल दें। और इसमें हमने दो लीटर के लगभग पानी डाला है तो पानी डाल के मिक्स कर दें, या फिर आप जो बेसन और दही का घोल बनाएँ उसे कोई और बर्तन में डाल के पानी मिक्स करके फिर आप जो मसाला में मिक्स करें, या फिर इस तरीके से डायरेक्ट करें। इससे आपका टाइम भी सेव होगा और बर्तन भी गंदा नहीं होगा, आपको सफाई करने की भी ज़रूरत नहीं होगा। अब गैस फ्लेम ऑन करके हाई फ्लेम में थोड़ी देर इसे पकने दें। उसके बाद पाँच मिनट के बाद फ्लेम कर देंगे लो और उसे पकने देंगे। जब तक curry पक रहा है हम यहाँ pakoda का रेडी कर लेते हैं। तो बेसन हमने ले लिया, उसमें ज़ीरा पाउडर, अजवाइन पाउडर डाल दिया है और बारीक कटा हुआ प्याज, हरा धनिया और हरी मिर्च डाल देंगे। अच्छे से मिक्स करके पानी डालेंगे और pakoda का बैटर रेडी कर लेंगे। तो चलिए इसे फ्राई करते हैं। तेल गरम कर लेंगे। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो बेसन का जो मिक्सचर है उसे थोड़ी थोड़ी करके डालेंगे। देखिए इस तरीके से, और अच्छे से फ्राई कर लेंगे। देखिए हमारा curry का pakoda भी रेडी हो गया है। देखिए अब इसे हम साइड में रख दे रहे हैं। curry को हमने आधा घंटा से चढ़ाया हुआ लो फ्लेम में इसे पकने दिया है। थोड़ी थोड़ी देर के बाद हम इसे चला रहे हैं। अब इसमें आप नमक डाल दें, नमक आप चेक करें। जब ये अच्छे से पक गया, देखिए हमारा ये रेडी हो गया, गाढ़ा हो गया था curry. लगभग हमने इसे 40 मिनट तक पकाया था लो फ्लेम में। अब इसमें pakoda डाल देंगे, अब फ्लेम कर देंगे ऑफ। और तड़का के लिए हमने तेल गरम किया है, जिसमें हमने pakoda फ्राई किया था उसी तेल में से थोड़ा तेल निकाल दिया। अब उसमें डाल देंगे ज़ीरा और फिर डाल देंगे चार पाँच छः सूखा हुआ लाल मिर्च डाल देंगे, करी पत्ता डाल देंगे और कश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे। इससे बहुत अच्छा कलर आता है। अब ये हम curry में इसका लगा दिए हैं तड़का। देखिए बहुत ही बहुत ही tasty बनता है। तो हमारे बोलने से एक बार आप इस प्रोसेस से एक बार ज़रूर curry ट्राई कीजिए। उम्मीद करती हूँ आपको ये recipe ज़रूर पसंद आएगा। आप एक बार बनाइएगा तो आप बार बार इसी तरीके से बना के खाइएगा। बनाने में कोई झंझट नहीं है, अब बहुत ही मज़े का बनता है। तो फ्रेंड्स।